वेल गाइस, लॉन्ग टाइम के बाद एक बार फिर से हम आपके लिए लाए हैं इंडिया के टॉप best mirrorless cameras जो कि आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में ऑनलाइन मार्केट में देखने को मिल जाएंगे। देखो, अगर आप एक पैशनेट वीडियोग्राफर या फिर फोटोग्राफर है एंड आप एज अ बिगिनर अपने लिए कोई अच्छा सा कैमरा ढूंढ रहे हैं, देन सबसे पहले तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा। लिटरली फिफ्टी थाउजेंड रुपीज बजट काफी टाइट बजट है। इस बजट में एक अच्छा mirrorless camera ढूंढ पाना काफी मुश्किल काम है, बट डोंट वरी, काफी डीपली research के बाद हम आपके लिए लाए हैं इंडिया के टॉप फोर best mirrorless cameras, जिनसे आप Photography के साथ साथ वीडियोग्राफी भी काफी अच्छे लेवल की कर सकते हैं। इवन पोस्ट प्रोसेसिंग में आप इनकी quality और भी ज्यादा इनहेंस कर सकते हैं। आप इन्हें YouTube content creating, table mount videos, vlogging, weddings photography, videography, video conferencing जैसे और भी कई जगह आप इन्हें यूज में ले सकते हैं। अब बात करें कैमरास की, तो कैमरास में यहाँ पे आपको 24 मेगापिक्सल, 4K recording, 1080p 60 FPS, WiFi, NFC, Bluetooth जैसे सभी तरह के connectivity options, tiltable LCD touch screen, slow motion and और भी कई सारे यहाँ पे आपको एडवांस फीचर्स देखने को मिलते हैं। सो वीडियो में अंत तक बने रहिए। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो वही सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पे आपको ऐसे ही कंटेंट रिलेटेड ढेर सारी वीडियोस देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर आप इन्हें खरीदना चाहे तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनकी लिंक मिल जाएगी, वहां से जाके आप इन्हें इजीली चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Well at number fourth position पे आने वाला mirrorless camera आपको पैनासोनिक की तरफ से लुमिनिक्स G7 देखने को मिलता है। गाइस, होने को ये कैमरा काफी पुराना है बट ये आज भी काफी बढ़िया परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करता है। इसमें आप as a beginner videography and photography दोनों ही काफी अच्छी लेवल की कर सकते हैं। डिजाइन आप देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर के साथ साथ सभी तरह के यहाँ पे आपको dials, button controls, ISO, shutter speed, FN modes जैसे सभी तरह के बटन कंट्रोल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। डिजाइन भी इसकी काफी कॉम्पैक्ट है। बाकी इंटरचेंजेबल लेंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ में यहाँ पे आपको 14 टू 42 mm तक का किट लेंस देखने को मिलता है। एंड सबसे बड़ी बात, यहाँ पे आपको फ्लिपेबल स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि इसकी प्राइस रेंज पे आना काफी बड़ी बात है। फीचर्स में यहाँ पे आपको 3x optical zoom, 16 megapixel micro four third sensor, 4K recording 25 FPS, 1080p 30 FPS and photos में यहाँ पे आपको हाई रेजोल्यूशन एकदम क्लियर इमेजेस यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। अब बात करें इसकी प्राइस की, तो ये आपको फिलहाल फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अमेजन पे देखने को मिल रहा है। सो गाइस, प्राइस यहाँ पे आपको थोड़ी बहुत इसकी फ्लक्चुएट होती हुई मिल सकती है, but literally as a beginner forty thousand rupees तक की प्राइस रेंज के आसपास इसे आप कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सभी तरह के फीचर्स देखने को मिलते हैं जो कि एक हाई एंड mirrorless cameras में आते हैं। सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। Now moving on third position, जो कि कैनन की तरफ से EOS R100 देखने को मिलता है। ये भी एक newly launched entry level mirrorless camera है, मतलब होने को यहाँ पे आपको टोटली डीएसएलआर की फील मिल सकती है, बट फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में ये आपके लिए काफी बेस्ट हो सकता है। स्पेशली इसे वो लोग खरीद सकते हैं जिनको एज ए Photography के लिए एक अच्छा सा mirrorless camera लेना है एंड उनका बजट अराउंड फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के आसपास है। हालांकि ऑफर्स वगैरह लगा के ये आपको फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज के आसपास मिलता है। डिजाइन आप देख सकते हैं काफी कॉम्पैक्ट साइज के साथ साथ यहाँ पे आपको काफी सिंपल इसका इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सभी तरह के ISO, shutter speed, exposure, menu buttons, dial pads यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड इस प्राइस रेंज में यहाँ पे आपको एक इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर भी देखने को मिलता है जो कि डे लाइट में Photography में काफी हेल्प करता है। एक ड्रॉबैक मेरे को इस कैमरे का लगा कि यहाँ पे आपको फ्लिपेबल स्क्रीन नहीं मिलती, मतलब यहाँ पे आपको फिक्स स्क्रीन देखने को मिलती है। इसके अलावा आर एफ माउंट लेंसेज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं जिसमें 18 टू 45 mm तक का किट लेंस देखने को मिलता है। आपको पता ही होगा आर एफ माउंट लेंसेज कैनन के न्यूली mirrorless cameras में आते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको 24 मेगापिक्सल APS-C sensor देखने को मिल जाता है जो कि डिजिक 8 प्रोसेसर के साथ में आता है। मतलब APS-C sensor and DIGIC 8 processor 50 to 80,000 rupees तक की प्राइस रेंज में आने वाले कैमराज में देखने को मिलता है। इसके अलावा auto focus, high resolution photography, USB type C port, micro HDMI, one shot auto focus जैसे सभी तरह के यहाँ पे आपको फंक्शन features देखने को मिल जाते हैं। हालांकि यहाँ पे आपको वीडियो रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, मतलब 4K recording 25 FPS and 720p 120 FPS तक ये रिकॉर्ड करता है, जो कि नॉर्मल क्लियर फुटेजेस आपको प्रोवाइड करता है। अब बात करें इसकी प्राइस की, तो ये आपको फिलहाल 49,500 रुपीज तक की प्राइस रेंज में अमेजन पे देखने को मिल रहा है। प्राइस यहाँ पे इसकी फ्लक्चुएट होती रहती है, इस बात का आप ध्यान रखें। एंड एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, ये mirrorless camera स्पेशली फोटोग्राफर्स के लिए है। नॉर्मल वीडियोग्राफी भी यहाँ पे आप कर सकते हैं, बट ज्यादा बेटर ये Photography के लिए बना है। आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, काफी बढ़िया इमेजेस ये आपको प्रोवाइड करता है। इसके भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। So here comes the second one जो कि निकॉन की तरफ से Z30 देखने को मिलता है। गाइस फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज के आसपास ये भी काफी बढ़िया mirrorless camera है। इसमें आप वीडियोग्राफी एंड Photography दोनों ही काफी अच्छी लेवल की कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इसके दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, मतलब एक किट लेंस के साथ में आता है एंड एक विदाउट किट लेंस। दोनों की प्राइस में टेन थाउजेंड का डिफरेंस है। एंड मेरा मानना यह है कि आप इसकी किट लेंस ना लेके only Z30 camera body ले एंड उसके बाद कोई अच्छा सा अपनी नीड के अकॉर्डिंग, लाइक आपको हाई लेवल वीडियोग्राफी या फिर Photography करनी है, देन उसके लिए आप अलग लेंस ले सकते हैं। Without kit lens only body ये आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज के आसपास देखने को मिलता है एंड विद किट लेंस ये आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज के आसपास देखने को मिलता है। डिजाइन आप देख सकते हैं, काफी कॉम्पैक्ट एंड पोर्टेबल डिजाइन यहाँ पे आपको इसकी देखने को मिल जाती है एंड टोटली ये प्लास्टिक बिल्ड में आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर नहीं मिलता, बट flippable LCD touch screen, कई सारे फंक्शन बटन्स एंड सबसे बड़ी बात 4K रिकॉर्डिंग 30 FPS and 1080p 120 FPS तक रिकॉर्ड करता है। कैमरे में यहाँ पे आपको 20.9 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि लिटरली काफी smooth and high resolution videos and photos capture करता है। इसके अलावा सभी तरह की यहाँ पे आपको वाईफाई, एनएफसी, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। सो गाइस 50,000 रुपीज के आसपास इसे भी आप कंसिडर कर सकते हैं। ये भी एक हाइब्रिड कैमरा है। सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। So guys last number one position पे आने वाला mirrorless camera आपको सोनी की तरफ से Sony Alpha ZV-E10 देखने को मिलता है। हो सकता है आपने इस कैमरे का 50 टू 60,000 रुपीज तक की प्राइस रेंज में काफी नाम सुना हो, जो कि आपने एकदम सही सुना है। लिटरली 50 टू 60,000 रुपीज तक की प्राइस रेंज में इससे best mirrorless camera आपको और कहीं नहीं मिलेगा। हालांकि साथ में जो आपको इसका किट लेंस देखने को मिलता है वो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता, बट इसकी कैमरा बॉडी एंड अदर आप हायर वर्जन लेंसेज लेते हैं देन ये कैमरा वन लाख रुपीज तक की प्राइस रेंज में आने वाले mirrorless cameras को भी बीट करता है। डिजाइन भी इसकी काफी कॉम्पैक्ट एंड पोर्टेबल बनाई गई है। इसे आप as a vlogging, YouTube content creating, weddings photography, videography and और भी कई सारे कामों में आप इसे यूज में ले सकते हैं। यहाँ पे आपको 24 मेगापिक्सल का आईपीएस-C सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि काफी बढ़िया स्मूथ इमेजेस एंड फुटेजेस आपको प्रोवाइड करता है। features में यहाँ पे आपको interchangeable lenses, optical zoom, eye auto focus, 4K recording 50 FPS, 1080p 60 FPS, slow motion, ISO shutter speed, directional 3 capsule mic, जो कि काफी बढ़िया क्रिस्पी क्लियर ऑडियो आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा 30 second maximum shutter speed, 3D colour matrix जैसे और भी ढेर सारे features यहाँ पे आपको इस कैमरे में देखने को मिल जाते हैं। प्राइस वाइज ये थोड़ा सा महंगा है, लाइक अगर आप इसके किट लेंस के साथ में इसे परचेज करते हैं तो ये आपको 63,000 रुपीज के आसपास देखने को मिलता है एंड विदाउट किट लेंस अगर आप इसे परचेज करते हैं तो वो आपको 52,000 रुपीज तक की प्राइस रेंज के आसपास मिल जाता है। मेरे हिसाब से आप इसका किट लेंस ना लेके सिंगल कैमरा बॉडी ले एंड अलग से कोई अच्छा सा लेंस आप परचेज करें। ट्रस्ट मी इस बजट रेंज में ये काफी बढ़िया mirrorless camera है। सो गाइस ये थे वो 4 mirrorless cameras जो कि आपको 50,000 रुपीज तक की प्राइस रेंज के आसपास देखने को मिलते हैं। सभी कैमरास अपने अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी बढ़िया है। लाइक आपका बजट कम हो तो आप पैनासोनिक्स लुमिनिक्स G7 की तरफ जा सकते हैं या फिर Canon EOS R100 की तरफ जा सकते हैं एंड बजट ज्यादा हो तो आप निकॉन या फिर सोनी की तरफ इजीली जा सकते हैं। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में ऐसे ही किसी नए टॉपिक के साथ में।